हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल पर। केंद्र की मोदी सरकार ने अभी अभी बजट सत्र के दौरान केंद्रीय कर्मचारी, पेंशन भोगियों और सैनिकों, पूर्व सैनिकों के लिए सुना दी कई बड़ी खुशखबरी। पेंशन भोगी मंच के लगातार दबाव के चलते वे आगामी लोकसभा चुनाव के मद्देनजर आखिरकार दिए बड़े शानदार तोहफे। अठारह माह बकाया डी एरियर को लेकर, न्यूनतम पेंशन बढ़ोतरी को लेकर, पेंशन एरियर को लेकर, DA यानी महँगाई भत्ते में बढ़ोतरी को लेकर, फिटमेंट फैक्टर में बड़े बदलाव को लेकर, फैमिली पेंशन को लेकर, फिक्स मेडिकल अलाउंस को लेकर, रिटायर्ड पूर्व सैनिकों की पेंशन बढ़ोतरी को लेकर अभी अभी बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि एक लाइक ही हमारी मेहनत का फल होता है। साथ में चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि कर्मचारियों, पेंशन भोगी और जवानों से संबंधित वीडियो को नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए जानते हैं खबरों को विस्तार से बिना किसी देरी के। आम चुनाव से पहले पेश होने वाले इस बजट पर सबकी निगाहें थी। हालाँकि कहा तो जा रहा था कि अंतिम बजट है, इसलिए लोक लुभावन ऐलान होने की संभावना कम रहेगी, लेकिन भूलिए मत, ये मोदी सरकार है। ट्रेंड बदलने और सरप्राइज देने में माहिर मोदी सरकार अक्सर अपने फैसलों से सबको दंग करती रहती है। उनके फैसलों और कदमों को लेकर अनुमान लगाना मुश्किल होता है, फिर चाहे बात राजनीति की हो या फिर आर्थिक नीतियों की। बजट की परंपराओं में भी मोदी सरकार ने ऐसी कई चौंकाने वाले सरप्राइज दिए हैं। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में बजट को बानवे साल पुरानी परंपरा टूटी। फरवरी के आखिरी से पेश होने वाले बजट को एक फरवरी को पेश किया जाने लगा। मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल में लाल ब्रीफकेस की जगह बही खाते और टैबलेट ने ले लिया। ऐसे में लोगों को मन में ये आशंका है कि ट्रेंड दौड़ने से माहिर सरकार कहीं इस अंतरिम बजट में चौंकाएगी तो नहीं। लोकसभा चुनाव से पहले सरकार बजट के जरिए ग्रोथ की पिच पर बैटिंग कर मोदी सरकार तीन दशमलव जीरो का रास्ता तैयार कर सकती है। लोकसभा चुनाव से पहले ये सबसे बड़ा मौका है। जानकार बताते हैं कि अंतरिम बजट में सत्ता में मौजूद पार्टी के लिए मुफ्त और लोक लुभावन योजनाओं के जरिए मतदाताओं को आकर्षित करने का बड़ा मौका है। ऐसा ही कुछ साल 2019 में आम चुनाव से पहले पेश किए गए अंतरिम बजट में देखने को मिल चुका था। साल 2019 के अंतरिम बजट में सरकार ने मध्यम वर्ग, किसानों, केंद्रीय कर्मचारी, पेंशनरों को लुभाने के लिए ऐलान किए थे। पहली बड़ी खबर की बात करते हैं, पेंशन बढ़ाने को लेकर लंबे समय से मांग चली आ रही थी। अगर आप भी पेंशन का फायदा लेते हैं तो आज हम आपको एक जरूरी खबर बताने जा रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स मुताबिक सरकार की तरफ से पेंशन राशि को बढ़ाने की बात चल रही है। फिलहाल इस बीच न्यूनतम पेंशन राशि को बढ़ाने के लिए पेंशन भोगियों ने हड़ताल पर जाने का फैसला लिया था। आपको बता दें कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की पेंशन योजना ईपीएस 95 के दायरे में आने वाले पेंशन भोगियों की न्यूनतम पेंशन पिछहत्तर रुपये मासिक किए जाने समेत अन्य मांगों को लेकर पेंशन भोगी बृहस्पतिवार को राष्ट्रीय राजधानी में भूख हड़ताल पर बैठेंगे। केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से लाखों पेंशनर को समय समय पर कई बड़े तोहफे दिए जाते हैं। अब राज्य सरकार ने पेंशनर को एक और बड़ी खुशखबरी सुना दी है। अब से साल में दो बार आपकी पेंशन में बढ़ोतरी की जाएगी। जुलाई महीने में आपकी पेंशन में पाँच फीसदी बढ़ोतरी की जाएगी और जनवरी महीने में आपकी पेंशन में दस फीसदी बढ़ोतरी की जाएगी। यानी कि इस हिसाब से कर्मचारी की पेंशन में हर साल पंद्रह फीसदी का इजाफा होगा। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि इसका फायदा राज्य सरकार के कर्मचारियों को देखने को मिलेगा। आपको बता दें कि राजस्थान सरकार ने न्यूनतम आय गारंटी कानून को लागू कर दिया है।
देश में राजस्थान पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने इस कानून को लागू किया है। इस गारंटी कानून के ज़रिए पेंशन में हर साल बढ़ोतरी होगी। इसके साथ ही सामाजिक सुरक्षा पेंशन की गारंटी भी दी जाएगी। अगली बड़ी खबर की बात करते हैं, देश भर के लाखों पेंशनरों को एक बड़ी खुशखबरी है। दरअसल सरकारी कर्मचारियों की पेंशन में जल्दी इजाफा होने जा रहा है। सरकार पेंशन की लिमिट को बढ़ाने की तैयारी में है, जिसके बाद अब सरकारी कर्मचारी की पेंशन दुगनी हो जाएगी। फ़िलहाल इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। अगर सरकार फैसला लेती है तो फिर आपकी सैलरी चाहे जितनी भी हो, लेकिन आपके पेंशन की कैलकुलेशन पंद्रह हज़ार रुपये पर ही की जाएगी। ईपीएफओ की इस वेतन सीमा को खत्म करने का मामला चल रहा है। इसके साथ ही ईपीएफओ में पेंशन कैलकुलेशन पिछली सैलरी यानी हाई सैलरी पाने वाले लोगों पर भी की जा सकती है। ईपीएफओ के इस फैसले के बाद कर्मचारियों को मिलने वाली पेंशन में बम्पर इजाफा हो जाएगा, जिसके बाद पेंशन को ज़्यादा पेंशन का फ़ायदा देखने को मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों की सैलरी का बारह फ़ीसदी हिस्सा ईपीएफ अकाउंट को जाता है। साथ ही कर्मचारी को नियोक्ता यानी ऑफ़िस की तरफ़ से भी उतना ही योगदान किया जाता है, जिसका आठ दशमलव तीन तीन फ़ीसदी हिस्सा कर्मचारी पेंशन योजना में जमा किया जाता है। अगर इस वक्त पेंशन योग्य अधिकतम सैलरी की बात करें तो ये पंद्रह हज़ार रुपये है। नौकरी पेशा कर्मचारियों को अट्ठावन साल की उम्र के बाद पेंशन का फ़ायदा दिया जाता है। हालाँकि इसके लिए कर्मचारियों को कम से कम दस साल तक काम करना भी अनिवार्य है। ऐसी शिकायतें भी की जा रही है कि पेंशन भोगियों की पेंशन पाने के लिए लंबा इंतज़ार करना पड़ता है। इस शिकायत को दूर करने के लिए ईपीएफओ की तरफ़ से पेंशन की तारीख को फिक्स करने का फैसला भी किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें, भारतीय रिज़र्व बैंक ने बंधन बैंक को 12 लाख कर्मचारी की पेंशन को लेकर बड़ी ज़िम्मेदारी दी है। बंधन बैंक ने बताया कि उसे रेल मंत्रालय की ओर से ईपीपीओ के माध्यम से पेंशन देने के लिए रजिस्टर्ड किया गया है। पेंशन देने की प्रक्रिया को संचालित करने के लिए बैंक जल्दी रेल मंत्रालय के साथ एकीकृत होगा। बैंक ने बताया कि रेल कर्मचारियों को पेंशन देने के लिए देश भर में रेलवे के सत्रह क्षेत्रीय कार्यालयों और आठ उत्पादन इकाइयों में हर साल करीब पचास हज़ार रिटायर्ड लोगों तक पहुँच प्रदान करना रहेगा। बंधन बैंक के प्रमुख देवराज शाह ने कहा कि भारतीय रेलवे देश के सबसे बड़े नियोक्ता में से एक है। इससे पेंशन को बैंक की ओर से दी जाने वाली दरों और कर्जदाता के अन्य चीज़ों तक पहुँच पाने में मदद मिलेगी। रेलवे के मुताबिक रिटायर्ड कर्मचारी खाते में जो रकम जमा की जाती है, उस जमा राशि पर ब्याज जोड़कर पेंशन का भुगतान किया जाता है। ब्याज की रकम समय समय पर जोड़ी जाती है। अगर कोई जल्दी रिटायर्ड हो जाता है तो उसे पेंशन की रकम इसी आधार पर दिया जाता है। हालाँकि रेलवे कर्मचारियों को तभी पेंशन मिलता है जब वो 10 साल या उससे ज़्यादा समय तक किसी भी पद पर कार्य कर चुके हों। अब 18 माह बकाया भुगतान को लेकर बड़ी खुशखबरी की बात करते हैं। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है। लंबे समय के बाद में अठारह महीने का बकाया डीए का बड़ा अपडेट आ चुका है। मीडिया रिपोर्ट मुताबिक जल्द सरकार केंद्रीय कर्मचारी खाते में अठारह महीने के डीए का पैसा ट्रांसफ़र करने जा रही है। सरकार ने लोकसभा में भी अठारह महीने के डीए के बारे में जानकारी दी है। सरकार ने बताया कि कोरोना महामारी के दौरान कर्मचारियों के रोके गए महँगाई भत्ते से सरकार को चौंतीस हज़ार चार सौ दो करोड़ रुपए का फ़ायदा हुआ था। अड़तालीस लाख केंद्रीय कर्मचारी और अड़सठ लाख ज़्यादा पेंशन को जल्दी डीए का पैसा मिल सकता है। बता दें सरकार की तरफ़ से अभी तक डीए को लेकर कोई सहमति नहीं बनी थी, लेकिन उम्मीद ये जताई जा रही है कि सरकार जल्दी अठारह महीने के डीए का फैसला ले सकती है। सरकार ने महँगाई भत्ते की तीन किस्तें पर रोक लगा दी थी। साल दो हज़ार इक्कीस में इसे जून में बहाल कर दिया गया था। केंद्रीय कर्मचारी लगातार मांगे कि उनका हक है, उनका पैसा रोकना नहीं चाहिए। एरियर की डिमांड को लेकर कर्मचारी ने कोर्ट में भी अपील की थी। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को यह कहकर विचार करने के लिए कहा था कि कर्मचारियों का हक है, इसे फ्रीज किया जा सकता है, लेकिन रोका नहीं जा सकता।
अब उम्मीद ये लगाई जा रही है कि आगामी लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए सरकार जल्दी कर्मचारी का अठारह महीने का बकाया का भुगतान जल्द से जल्द करने जा रही है। अगली बड़ी खबर की बात करते हैं, केंद्रीय कर्मचारी के लिए खुशखबरी है, महंगाई भत्ते का नंबर कंफर्म हो गया है। अब कर्मचारियों को पचास फीसदी महंगाई भत्ता मिलेगा। लेबर ब्यूरो की तरफ से ए आई पे इंडेक्स जारी कर दिया गया है। इंडेक्स के मुताबिक महंगाई भत्ता पचास फीसदी कंफर्म हो गया है। हालांकि इंडेक्स में मामूली कमी देखी गई है, लेकिन बावजूद इसके महंगाई भत्ते पर कोई असर नहीं हुआ है। महंगाई भत्ते का आंकड़ा पचास फीसदी को पार कर गया है। ये लगातार चौथी बार है जब महंगाई भत्ते में चार फीसदी का इजाफा हुआ है। मैं केंद्रीय कर्मचारियों को अब एक जनवरी 2024 से पचास फीसदी की दर से महंगाई भत्ते का भुगतान किया जाएगा। दिसंबर एआईसीपी इंडेक्स के आंकड़ों से ये साफ हो गया है। हालांकि दिसंबर में इंडेक्स का नंबर जीरो दशमलव तीन अंक गिरकर एक सौ अड़तीस दशमलव आठ अंक पर रहा, लेकिन इससे महंगाई भत्ते के आंकड़ों में कोई खास फर्क नहीं आया। उम्मीद के मुताबिक महंगाई भत्ता पचास फीसदी को पार कर गया है। अब महंगाई भत्ता पचास दशमलव दो आठ फीसदी हुआ है। सरकार दशमलव जीरो दशमलव पाँच से नीचे है, इसलिए पचास फीसदी फाइनल होगा। इसमें चार फीसदी का इजाफा तय माना जा रहा है। ये कंफर्म हो गया कि महंगाई भत्ता पचास फीसदी की दर से मिलेगा, लेकिन इसका ऐलान अभी नहीं हुआ है। चुनावी साल है तो लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले इसे मंजूरी दी जाएगी। केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी पर फैसला होता है। आमतौर पर सरकार मार्च में होली के आसपास इसका ऐलान करती है। इस बार भी मार्च में ही इसे मंजूरी दी जा सकती है, लेकिन कर्मचारियों को इसका फायदा एक जनवरी 2024 से ही मिलेगा। मतलब नया महंगाई भत्ता एक जनवरी 2024 से लागू होगा। इसके अलावा जनवरी फरवरी के एरियर के साथ मार्च की सैलरी में इसका भुगतान किया जाएगा। लेकिन अब कर्मचारियों को नए साल का तोहफा मिल सकता है। अब केंद्र सरकार कर्मचारी को उम्मीद है कि सरकार जल्दी FITMENTFACTOR को रिवाइज करने का ऐलान कर सकती है। फिलहाल कर्मचारी को दो दशमलव पाँच सात फीसदी के हिसाब से वेतन मिल रहा है। अगर इसे बढ़ाकर तीन दशमलव जीरो जीरो फीसदी कर दिया जाता है तो, तो वेतन अठारह हजार रुपये से बढ़कर छब्बीस हजार रुपये हो जाएगा।
देश के सरकारी बैंक के कर्मचारी और पेंशनरों के लिए एक बड़ी खुशखबरी सामने आई है। एक नवंबर 2022 से पेंडिंग सैलरी बढ़ोतरी मांग पर सहमति बन चुकी है, जिसका मतलब अब सरकारी बैंक के कर्मचारियों की सैलरी बढ़ सकती है। इंडियन बैंक एसोसिएशन और यूनियन पाँच सालों के लिए सत्रह फीसदी सैलरी रिवीजन करने पर सहमत हुए हैं।